अस्सलाम वालेकुम, welcome to my YouTube channel Learning with Xee। आज के इस वीडियो में हम लोग लेसन नंबर नाइन को डिस्कस करेंगे। सबसे पहले मैं ऑलरेडी इसके ऊपर वीडियोस बना चुकी हूँ। लेसन नंबर वन टू एट मैंने बनाई थी और उसके बाद मैंने ट्वेंटी टू ट्वेंटी वन ऑनवर्ड्स भी वीडियोस इसकी जो है मेरे चैनल पे मिल जाएंगी आपको। I hope कि आपको वो सारी वीडियोस भी समझ में आ गई होंगी और पसंद भी आई होंगी। अगर आपने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर दें सबसे पहले वीडियो को स्टार्ट करने से पहले, और वीडियोस को लाइक करें, कमेंट करें उनके ऊपर। अगर आपको कोई बात समझ में नहीं आती तो आप उस पर कमेंट भी कर सकते हैं, शेयर करें अपने फ्रेंड्स के साथ। उसके बाद सबसे पहले जो है हमारा लेसन नंबर नाइन है, जो बेसिकली आज हम लोगों ने डिस्कस करना है, what is linguistics. अब हम बेसिकली इंट्रोडक्शन टू linguistics ही पढ़ रहे हैं, जिसका टॉपिक अब जाके हमें आया है, ठीक है। Linguistics को समझने से पहले हमें पता होना चाहिए कि लैंग्वेज क्या है, क्योंकि लैंग्वेज और linguistics का बहुत इंपॉर्टेंट रोल है, एक दूसरे के साथ जो रिलेशन है ना वो बहुत स्ट्रॉन्ग है, ठीक है। अगर आपको पता होगा कि लैंग्वेज क्या है तो ही आप समझ सकते हैं कि linguistics क्या है। तो लैंग्वेज क्या है, हर किसी को पता है कि लैंग्वेज क्या है, जो हम कम्युनिकेशन करते हैं। कम्युनिकेशन किस चीज़ की, हम जो डिज़ायर्स होती हैं, हमारी जो फीलिंग्स होती हैं, हमारे जो इमोशंस होते हैं, वो हम एक दूसरे के साथ शेयर करते हैं, ठीक है। अब हम उसको जो है वो रिटन फॉर्म में भी कर सकते हैं, हम उसको जो है ना वो स्पोकन फॉर्म में भी कर सकते हैं। लैंग्वेज यही होती है। अब हर किसी की जो है वो अपनी लैंग्वेज होती है, ठीक है। वो इंग्लिश हो सकती है, वो उर्दू हो सकती है, वो पंजाबी हो सकती है। हर सोसाइटी, हर कल्चर की जो है वो अपनी लैंग्वेज होती है। तो linguistics क्या है? अब बेसिकली इंट्रोडक्शन में भी यही चीज़ है कि language is a method of human communication. इसमें हमारी ह्यूमन कम्युनिकेशन आती है, जैसे मैंने आपको बताया है, वो रिटन फॉर्म में भी हो सकती है, स्पोकन फॉर्म में भी हो सकती है, ठीक है। उसके बाद what is scientific. Scientific scientific क्या है? Linguistics is defined as the scientific study of language. अब linguistics को साइंटिफिक स्टडी किया जाता है, इसमें हमें लैंग्वेज को साइंटिफिकली स्टडी किया जाता है, ठीक है। इस तरह से नहीं कि जैसे हम डेली लाइफ में लैंग्वेज को यूज़ कर रहे होते हैं उसको हम linguistics बिल्कुल नहीं कहेंगे, क्योंकि वो जो है वो हमें समझ नहीं आता, हम अपने माइंड के अकॉर्डिंग, अपने फीलिंग्स के अकॉर्डिंग, अपने इमोशंस के अकॉर्डिंग उस लैंग्वेज को यूज़ कर रहे होते हैं या बोल रहे होते हैं। लेकिन जो linguistics है वो empirical test based, empirical evidence based उसको बोला जाता है, या उसको जो है ना वो फॉर्म किया जाता है, या वो उसको पढ़ा जाता है, जो हमें प्रूफ देता है कि ये बात क्लियर है, ये बात ठीक है, जिसमें हमें कोई इस तरह से फ़िज़ूल या फेक अजम्पशंस नहीं होती हैं, ठीक है। जो एविडेंस बेस्ड होती है, जो टेस्ट बेस्ड होती है, ठीक है। टेस्ट करके ही उसको बताया जाता है कि ये लैंग्वेज इस तरह से यूज़ की जाती है और बोली जाती है और ये और वो, ठीक है। तो ये जो है linguistics वो साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज भी है, क्योंकि इसको साइंटिफिकली स्टडी किया जाता है लैंग्वेज को।
अब लैंग्वेज में इसमें जो है ना वो सेवरल ब्रांचेज आती हैं, डिस्क्रिप्टिव Linguistics आती है, हिस्टोरिकल कंपैरेटिव Linguistics आती है, साइक्रॉनिक डायक्रॉनिक Linguistics आती है, phonology, phonetics, morphology, syntax, semantics, each and everything जो है ना इसमें हम लैंग्वेज का स्टडी करते हैं कि किस तरह से लैंग्वेज में हम साउंड्स को प्रोड्यूस करते हैं, किस तरह से हम वर्ड्स को फॉर्म करते हैं, किस तरह से हम जो मीनिंग्स को अंडरस्टैंड करते हैं, ये सारी चीज़ें जो है वो हम Linguistics में स्टडी करते हैं। ठीक है, अब इसमें जो है हम आगे जाके पढ़ेंगे कि आगे वाले लेसन्स में डिस्क्रिप्टिव Linguistics क्या होती है, हिस्टोरिकल Linguistics क्या होती है, ये सारी चीज़ें भी आपको आगे सीखने को मिल जाएंगी। What is Linguistics? Linguistics क्या है? Linguistics कहते हैं साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज को। ठीक है, सबसे पहले ये लाइन आपने याद रखनी है। अब इसमें हम लोग लैंग्वेज की हर चीज़ को स्टडी करते हैं। ठीक है, लैंग्वेज को किस तरह से बनाया जाता है, किस तरह से फॉर्म किया जाता है, किस तरह से हम प्रीफिक्स एंड सफिक्स ऐड करके एक नया वर्ड जनरेट करते हैं, किस तरह से हम वर्ड्स मीनिंग, वर्ड्स का जो मीनिंग है उसको अंडरस्टैंड करते हैं, ये सारी चीज़ें जो हैं वो Linguistics में स्टडी की जाती हैं। अब इसकी जो है ना वो ऑफिशियल एक डेफिनेशन को पढ़ लेते हैं। It is a scientific study of language and its structures. इसमें हम लोग लैंग्वेज की स्टडी करते हैं और इसके स्ट्रक्चर्स की स्टडी करते हैं scientifically, including study of grammar, syntax, phonetics, branches of Linguistics. ये सारी चीज़ें जो हैं वो हम Linguistics में पढ़ते हैं। ठीक है, I hope कि यहाँ तक आपको क्लियर हो गया होगा। What is language? अब लैंग्वेज जो मैंने आपको बताया था कि Linguistics को समझने से पहले लैंग्वेज को समझना इंपॉर्टेंट है। तो लैंग्वेज क्या है? हमारी ह्यूमन कम्युनिकेशन है जिसमें हमारी इमोशंस, डिज़ायर्स और फीलिंग्स आती हैं। ठीक है, जो हम अपने फ्रेंड्स के साथ गॉसिप्स कर रहे होते हैं या हम अपने टीचर्स के साथ बात कर रहे होते हैं या फिर हम अपने पेरेंट्स के साथ बात कर रहे होते हैं। अब लैंग्वेज में जो है वो इनफॉर्मल और फॉर्मल कम्युनिकेशन भी आती है, तो उसकी भी आप इसमें जो है ना वो एक्सप्लेन कर सकते हैं उसकी चीज़ को। उसके बाद Linguistics वर्सेस पॉलीग्लॉट। अब Linguistics क्या, Linguistic क्या होता है? Linguistics does not emphasize practical knowledge. अब Linguistics जो है वो एम्फसाइज नहीं करती है प्रैक्टिकल नॉलेज पे, बल्कि किस चीज़ को जो है ना वो उसमें देखा जाता है, in which language is organized to fulfill human needs, जिसमें हम लैंग्वेज को ऑर्गेनाइज्ड वे में देखते हैं कि किस तरह से लैंग्वेज जो है वो ऑर्गेनाइज की जाती है, किस तरह से सेंटेंसेस को बनाया जाता है, किस तरह से वर्ड को कहाँ पे यूज़ किया जाता है, जो पार्ट्स ऑफ स्पीच होते हैं हमारे, नाउन कहाँ पे यूज़ करना है, एडजेक्टिव कहाँ पे यूज़ करना है, ऑब्जेक्ट कहाँ पे यूज़ करना है, ये सारी चीज़ों को जो है ना ऑर्गेनाइज्ड वे में हम लोग देखते हैं लैंग्वेज में। अब पॉलीग्लॉट क्या होता है? ठीक है।
पॉलीग्लोट कहते हैं आपका जो जिसमें आपकी सेवरल लैंग्वेजेस आती हैं, ठीक है। एक पर्सन है जिसको बहुत सारी लैंग्वेजेस बोलनी आती हैं, अंडरस्टैंड करनी आती हैं, उसको हम पॉलीग्लोट कहते हैं, ठीक है। अब नोइंग और यूजिंग सेवरल लैंग्वेजेस, अब हम कहते हैं जैसे बायलिंगुअल होता है, जो uh, जिस पर्सन को टू लैंग्वेजेस आती हैं उसको हम बायलिंगुअल कहते हैं, जिसको थ्री लैंग्वेजेस आती हैं उसको हम ट्राईलिंगुअल कहते हैं। इसी तरह जिसको सेवरल लैंग्वेजेस आती हैं बोलनी और अंडरस्टैंड करनी, उसको हम पॉलीग्लोट कहते हैं। अब Linguistics और पॉलीग्लोट में यही डिफरेंस है कि Linguistics में देखा जाता है कि पर्सन किस तरह की लैंग्वेज यूज़ कर रहा है, ठीक है। पॉलीग्लोट जैसे मैंने आपको बताया है कि उसको जो है वो सेवरल लैंग्वेजेस आती हैं अंडरस्टैंड करनी भी और बोलनी भी, लेकिन जो Linguistics है वो उसको जो है वो देखता है कि वो किस एक पर्सन है जिसको सेवरल लैंग्वेज आती हैं, वो किस कौन सी लैंग्वेज को कहाँ पे यूज़ कर रहा है, किस तरह से यूज़ कर रहा है, उसकी लैंग्वेज का मीनिंग क्या है, वो वर्ड्स को किस तरह से प्रोनाउंस करता है, उसके वर्ड्स किस तरह से प्रोड्यूस्ड होते हैं, ठीक है। ये सारी चीज़ें जो है ना, उसके साउंड्स जो है वर्ड्स की, वो ये सारी चीज़ें जो है वो Linguistics जो लिंग्विस्टिक देखता है, लिंग्विस्ट सॉरी देखता है, उसकी स्टडी करता है। इन शॉर्ट के लिंग्विस्ट स्टडी करता है कि पॉलीग्लॉट वाला पर्सन जो है वो किस तरह कहाँ पे लैंग्वेज को किस जगह में किस तरह से यूज़ कर रहा है। अब इसके जो है ना वो तीन फीचर्स हैं, एक्सप्लिसिटनेस, सिस्टमैटिकनेस, ऑब्जेक्टिविटी। तो सबसे पहले है एक्सप्लिसिटनेस। एक्सप्लिसिटनेस क्या होता है? A feature of translated text as opposed to original text production. अब something clearly और directly so that meaning is easy to understand. इसमें क्या होता है कि हमारी जो ओरिजिनल टेक्स्ट होता है उसको हम लोग ट्रांसलेटेड वे में जो है ना वो एक टेक्स्ट बना देते हैं उसको, यानी कि हम क्लियर वे में लिख देते हैं। जैसे अ, हमारा ओरिजिनल टेक्स्ट होता है टेक्स्ट होता है वो हमें समझ में नहीं आ रहा होता, लाइक जो यहाँ पे लिखा हुआ है आपका ओरिजिनल टेक्स्ट है, ठीक है, एक्सप्लिसिटनेस की डेफिनेशन है जैसे, वो आपके लिए ईजी टू अंडरस्टैंड नहीं है, वो डिफ़िकल्ट है आपके लिए, आपके समझने के लिए मुश्किल है। इसीलिए मैं उसको जो है ना वो ट्रांसलेटेड फॉर्म में आपको बता रही हूँ कि वो जो है वो आपको ईजीली अंडरस्टैंड हो सके कि उसका मीनिंग क्या है। अगर आप यहाँ से रीड करेंगे एक्सप्लिसिटनेस की डेफिनेशन तो आपको समझने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, आपको समझ में नहीं आएगा समटाइम्स, ठीक है। लेकिन अगर मैं आपके साथ जो है ना वो उर्दू में एक्सप्लेन कर रही हूँ, ट्रांसलेटेड टेक्स्ट बना रही हूँ उस चीज़ का, तो आपको ईजीली समझ में आ रहा है कि उसका मीनिंग क्या है। So that is the explicitness जो मैं ईजी वे में आपको बता रही हूँ, डायरेक्ट वे में आपको बता रही हूँ कि इसका मीनिंग ये है।
जिसमें हम डायरेक्टली और जो है ना क्लियरली हम ऑडियंस को अपनी इंफॉर्मेशन शेयर कर देते हैं, उसको हम एक्सप्लिसिटनेस कहते हैं। अब यहाँ पे डिग्रीज़ बताई हैं एक्सप्लिसिटनेस की, एक हाई डिग्री है एंड लो डिग्री है। हाई डिग्री जो है वो रेफ़र करती है कि लैंग्वेज जो है वो क्लियर है और डिटेल्ड है। इसको हम डायरेक्ट कम्युनिकेशन भी कहते हैं। आप इस तरह से कह सकते हैं कि जो हाई एक्सप्लिसिटनेस है वो बेसिकली एक्सप्लिसिटनेस की डेफिनेशन है। जिस तरह से मैंने आपको बताया कि एक्सप्लिसिटनेस होता है जिसमें हम क्लियर और डिटेल इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, हम डायरेक्टली इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, तो वही जो है वो हाई एक्सप्लिसिटनेस है जिसमें हम क्लियर और डिटेल इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं, डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन शेयर करते हैं। अब जो लो एक्सप्लिसिटनेस है ना वो बेसिकली आपका इम्प्लिसिट कम्युनिकेशन है। इम्प्लिसिट होता है कि आप इसमें जो है ना वो इतनी क्लियर और इतनी डिटेल नहीं देते हो, इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन को शेयर करते हो, ठीक है। आप डायरेक्ट इन्फॉर्मेशन को शेयर नहीं करते हो, इनडायरेक्टली बात करते हो और कन्वे करते हो अपना मैसेज। तो लो इम्प्लिसिटनेस भी यही है कि इसमें आप इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन करते हो। इम्प्लिसिट जो है ना रेफ़र कर रही है इस चीज़ को, जिस तरह से हाई एक्सप्लिसिटनेस रेफ़र कर रही थी एक्सप्लिसिटनेस को, तो लो एक्सप्लिसिटनेस जो है वो रेफ़र कर रही है इम्प्लिसिट को, जिसमें हम इतनी डिटेल नहीं देते हैं, जिसमें हम इनडायरेक्टली अपना मैसेज कन्वे करते हैं, अपनी कम्युनिकेशन करते हैं और नॉट क्लियरली, और ये क्लियर नहीं होती है, जिससे हम इजीली अंडरस्टैंड नहीं कर सकते हैं मीनिंग, ठीक है। अगर मैं यानी कि आपको कहूँ कि इस ये मैसेज यहाँ से यहाँ तक जो है ना आपने पढ़ लेना है, ओरिजिनल टेक्स्ट आप कह लें इन शॉर्ट, ओरिजिनल टेक्स्ट जो होगा ना वो आपका लो इम्प्लिसिटनेस होगा कि आपको डिफ़िकल्टी होगी उसको अंडरस्टैंड करने में, ठीक है। सेकंड आती है इसका फीचर सिस्टमेटिकनेस में। अब इसका क्या मतलब है कि systematic means ordered, arrange form में हर चीज़ जो है ना उसकी अरेंज है, उसका ऑर्डर है कि वन टू थ्री उसके ऑर्डर्स बने हुए हैं, वो अरेंज फॉर्म में है, ठीक है। इसको हम सिस्टमेटिक कहते हैं। According to a system of set of rules and conventions, जिसमें हम लैंग्वेज को स्ट्रक्चर देखते हैं, एक प्रॉपर फॉर्मेट देखते हैं, इसकी ग्रामर देखते हैं, फिनोलॉजी देखते हैं, किस तरह से साउंड जो है वो प्रोड्यूस किए जाते हैं, किस तरह से ग्रामर जो है वो यूज़ की जाती है, किस तरह से लैंग्वेज का स्ट्रक्चर है जो बनाया जाता है। तो ये जो है वो हम ऑर्डरली देखते हैं, इसको अरेंजमेंट देखते हैं सिस्टमेटिकनेस में लैंग्वेज की। अब है ऑब्जेक्टिविटी। इसमें क्या है कि language is accurate and free from bias. अब जो हम जो है अब्यूसिव लैंग्वेज यूज़ कर रहे होते हैं, ब्यास लैंग्वेज यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है, उससे हम लोगों ने फ्री लैंग्वेज को यूज़ करना है कि हमें अपनी लैंग्वेज में ब्यास वर्ड्स को यूज़ नहीं करना है, अब्यूसिव लैंग्वेज को यूज़ नहीं करना। लैंग्वेज जो होगी वो हमारी एक्यूरेट होगी and shows respect for views of other. और हमने ये नहीं करना कि हम अपना जो सब्जेक्टिविटी में कर रहे होते हैं कि अपना व्यू शेयर कर रहे होते हैं और उसी को कह रहे होते हैं कि यही ठीक है, इसी को इम्पोर्टेंस दो, इसी को एग्री करो। नहीं, ऑब्जेक्टिविटी में हमने जो है ना वो बाकियों का रिव्यू जो होता है, बाकियों के व्यूज़ जो होते हैं, जो हमारे जो हम देख रहे होते हैं या सुन रहे होते हैं, हमने उसको भी रिस्पेक्ट करना होता है कि हाँ वो भी ठीक हो सकता है, उसको भी एग्री करना होता है समटाइम्स। तो दैट इज़ द ऑब्जेक्टिविटी कि हमने अदर्स के जो लैंग्वेज है, जो उसकी एग्री मतलब कि उसकी जो व्यूज़ हैं उसको भी हमने रिस्पेक्ट करना होता है और लैंग्वेज जो है वो हमारी एक्यूरेट होनी चाहिए और फ्री फ्रॉम बियास होनी चाहिए। अब इसमें जो है हमारी आ जाती है एम्पीरिकल टेस्ट आ जाता है जिसमें हम टेस्ट करते हैं, ऑब्जर्वेशन करते हैं, ठीक है। इसके रिज़ल्ट में हमें ऑब्जर्वेशन मिलती है, जजमेंट मिलती है, ठीक है। हर चीज़ जो है ना वो एक्सपेरिमेंटल कंडीशंस के थ्रू जो है ना उसको जज किया जाता है, उसको जो है ना ऑब्ज़र्व किया जाता है लैंग्वेज को, ठीक है। अब जैसे मैंने आपको बताया था कि लैंग्वेज जो है वो एम्पीरिकल टेस्ट के थ्रू जो है ना उसको स्टडी किया जाता है कि हर चीज़ परफेक्ट है, उसको प्रूफ किया जाता है कि वो बिल्कुल ठीक है, ट्रू है, या उसको फॉल्स की तरह जो है ना वो नहीं देखा जाता, ठीक है। उसको एक्सपेरिमेंट किया जाता है उसकी कंडीशंस का। सेकंड है हमारे पास ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन। इसकी इसमें हमारे पास आ जाती हैं हमारी ऑब्जर्वेशंस आ जाती हैं जिसमें हम इन्वेस्टिगेशन करते हैं, ठीक है। लैंग्वेज की आ, हर चीज़ जो है वो इन्वेस्टिगेट की जाती है कि आ, जैसे लैंग्वेज है तो वो किस तरह से प्रोनाउंस कर रही है वर्ड्स को, किस तरह से जो है ना साउंड प्रोड्यूस हो रहे हैं, किस तरह से फॉर्म हो रहे हैं वर्ड्स, इन सारी चीज़ों की जो है ना ऑब्जर्वेशन की जाती है, इन्वेस्टिगेशन की जाती है। यहाँ पर हम ऐसा भी कह सकते हैं कि ऑब्जेक्टिव ऑब्जर्वेशन क्या होती है जिसमें हम लोगों को बाकी लोगों की रिव्यूज़ भी उसको इन्वेस्टिगेट करने का मौका मिलता है, उसको ऑब्ज़र्व करने का मौका मिलता है कि बाकी लोग जो हैं वो इस लैंग्वेज के अकॉर्डिंग क्या कहते हैं या वो किस तरह से वर्ड्स को प्रोनाउंस करते हैं, किस तरह से ग्रामर को यूज़ करते हैं अपनी लैंग्वेज में, क्योंकि हर सोसाइटी हर कंट्री की अपनी जो है वो लैंग्वेज होती है। तो हम इसमें ऑब्ज़र्व कर सकते हैं डिफरेंट कंट्रीज़ के लोगों को कि किस तरह से वो लैंग्वेज को बोलते हैं, किस तरह से वो यूज़ करते हैं अपनी डेली लाइफ में या फॉर्मल कम्युनिकेशन में, किस तरह से वो उसका ना इन्वेस्टिगेशन किया जाता है बेसिकली उनकी लैंग्वेज को। अब आता है स्कोप ऑफ Linguistics. स्कोप क्या है Linguistics का वो हम स्टडी कर लेते हैं। अब इसमें जो है हम बहुत सारी चीज़ें पढ़ते हैं, ठीक है। Linguistics में जैसे मैंने आपको बताया है फिनोलॉजी पढ़ ली, मॉर्फोलॉजी पढ़ते हैं, सिंटैक्स पढ़ते हैं, अप्लाइड Linguistics पढ़ते हैं, जो ब्रांचेस पढ़ते हैं Linguistics की, psycho linguistics, historical linguistics, social linguistics, semantics पढ़ते हैं, ठीक है। इन सारी चीज़ों को हम स्टडी करते हैं और ये सारी चीज़ें अंडरस्टैंड करते हैं, उनके स्ट्रक्चर्स को अंडरस्टैंड करते हैं, उसके फॉर्मेट को अंडरस्टैंड करते हैं, इन सारी चीज़ों की अंडरस्टैंडिंग करते हैं और इन सारी चीज़ों को हम लोग स्टडी करते हैं। तो ये जो है वो इसके स्कोप में देखा जाता है बेसिकली।
And has a vast scope in understanding the development of humans in the domains of vocalization of communication, history, sociology, anthropology, psychology and other allied fields of study. अब इन सारी चीज़ों में जो है ना वो स्कोप इसका देखा जाता है Linguistics का। अब आते हैं लेसन नंबर टेन की तरफ, INTRA-DISCIPLINARY BRANCHES OF LINGUISTICS। इसमें हम लोगों ने बेसिकली ब्रांचेस ऑफ Linguistics पढ़नी है। जैसे मैंने आपको बताया था कि डिस्क्रिप्टिव Linguistics, हिस्टोरिकल, कंपैरेटिव, ये सारी चीज़ें जो मैंने आपके साथ पहले शेयर की थी कि आप नीचे जाके पढ़ने वाले हैं, तो यही वो चैप्टर है जिसमें आप वो, अ, सारी ब्रांचेस पढ़ेंगे वन बाय वन करके। तो ब्रांचेस ऑफ Linguistics बहुत सारी हैं जिसमें हम लोग जो है ना वो डिफरेंट टाइप की Linguistics हमें मिल जाती हैं, ठीक है। तो, अ, पहली जो ब्रांच है ना वो है थ्योरेटिकल Linguistics। थ्योरेटिकल Linguistics क्या होती है, सबसे पहले इसकी डेफिनेशन पढ़ लेते हैं। Study of parts of language system. इसमें लैंग्वेज के पार्ट्स की स्टडी की जाती है, लैंग्वेज के सिस्टम की पार्ट्स की स्टडी की जाती है। It aims to explain human nature. अब इसमें जो है ना ह्यूमन नेचर को एक्सप्लेन किया जाता है, उसके पार्ट्स लैंग्वेज के उसको स्टडी किया जाता है, और एम क्या है इसका, टू एक्सप्लेन ह्यूमन नेचर, और, uh, that is called the theoretical Linguistics। अब अप्लाइड लिंग्विस्ट, अब अप्लाइड लिंग्विस्ट क्या करते हैं कि उनका क्या काम होता है, provide solution of a problem. Language में जो प्रॉब्लम फेस कर रहे हैं लोग उसका सोल्यूशन प्रोवाइड करना, ये काम होता है अप्लाइड लिंग्विस्ट का। अब है हिस्टोरिकल लिंग्विस्ट। हिस्टोरिकल लिंग्विस्ट में क्या देखा जाता है कि scientific study how language can change over time. अब इसमें हम लोग साइंटिफिकली स्टडी करते हैं लैंग्वेज की कि किस तरह से लैंग्वेज जो है ना वो टाइम टू टाइम चेंज हो रही है। मॉडर्न पीरियड में लैंग्वेज जो थी वो डिफरेंट है, पास्ट में डिफरेंट थी, ठीक है। और जिस तरह से टाइम चेंज हो रहा है, जिस तरह से टाइम शिफ्ट हो रहा है, इसी तरह से जो लैंग्वेज भी है वो हमें शिफ्ट होती हुई दिखाई दे रही है, उसमें डिफरेंस आ रहा है, ठीक है। ग्रामर के वर्ड्स में डिफरेंस आ रहा है। जैसे पहले ज़मानों में जो है ना वो लैटिन और ग्रीक के वर्ड्स यूज़ हुआ करते थे, इस तरह अब मॉडर्न टाइम में लैटिन और ग्रीक के वर्ड्स यूज़ नहीं होते हैं, बहुत कम हो गए हैं, ठीक है। बहुत आपको नज़र आ गए तो आ गए, इस तरह से सीन है। तो हिस्टोरिकल Linguistics में ये देखा जाता है जिसमें हम ओवर टाइम हमारी लैंग्वेज जो है वो शिफ्ट हो रही है, चेंज हो रही है, उसका चेंजमेंट देखा जाता है। डिस्क्रिप्टिव Linguistics, डिस्क्रिप्टिव Linguistics क्या होती है जिसमें हम description of a phonology, grammatical and semantic structures, जिसमें हम डिस्क्रिप्शन देखते हैं कि किस तरह से वर्ड्स को प्रोड्यूस किया जाता है, किस तरह से साउंड जो है वो प्रोड्यूस कर रहे हैं, ग्रामेटिकल जहाँ पे कहाँ पे जो है ना वो ग्रामर मिस्टेक्स आ रही हैं, ग्रामर किस तरह से यूज़ की जा रही है, किस तरह से सेमेंटिक स्ट्रक्चर है, किस तरह से हम वर्ड्स का मीनिंग जो है ना वो अंडरस्टैंड कर पाते हैं।
इन सारी चीज़ों की जो है ना वो हमें डिस्क्रिप्शन मिल जाती है। आप ये कह सकते हैं कि जो भी चीज़ें आप Linguistics में पढ़ते हैं ना उसमें आप सा, उन सारी चीज़ों की आपको उसमें ना आपको डिस्क्रिप्शन मिल जाती है उन सारी चीज़ों की डिस्क्रिप्टिव Linguistics में। अब लास्ट पे है अप्लाइड Linguistics। अप्लाइड Linguistics क्या होता है? जिस तरह से मैंने आपको बताया है अप्लाइड लिंग्विस्ट क्या करते हैं कि सारी जो प्रॉब्लम्स फेस कर रहे होते हैं लोग लैंग्वेज में उसका सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहा होता है अप्लाइड लिंग्विस्टिक। तो अप्लाइड क्या होता है? It identifies, investigates and offers solution to language related real life problem. अब अप्लाइड Linguistics की डेफिनेशन भी यही होगी कि ये आइडेंटिफाई करता है, इन्वेस्टिगेट करता है प्रॉब्लम को और फिर सोल्यूशन प्रोवाइड करता है रिलेटेड रियल लाइफ प्रॉब्लम। जो आपको रियल लाइफ प्रॉब्लम में फेस कर रही होती है लैंग्वेज की वजह से आपको जो प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही होती है उसका ये सोल्यूशन प्रोवाइड करता है। सबसे पहले उसका इन्वेस्टिगेशन करता है, उसको आइडेंटिफाई करता है, देन आपको सोल्यूशन प्रोवाइड करता है। तो ये जो है वो अप्लाइड Linguistics हो गई। उसके बाद जनरल Linguistics क्या होती है? जनरल Linguistics होती है जिसमें हम स्टडी करते हैं स्टडी ऑफ ह्यूमन लैंग्वेज, इसका फॉर्म स्टडी किया जाता है, यूसेज किस तरह से हम यूज़ करते हैं लैंग्वेज को, पास्ट में किस तरह से यूज़ किया जाता था, प्रेजेंट में किस तरह से यूज़ किया जाता है, किस तरह से चेंज होती है ओवर टाइम लैंग्वेज, ठीक है। स्टडी, अब बेसिक इसकी डेफिनेशन क्या है? A study of phenomenon, historical changes and functions of language without restrictions to a particular language or to a particular aspect of language. अब इसमें यही है इन शॉर्ट, अगर मैं आपको ट्रांसलेटेड वे में बताऊं कि इसमें हम लोग ह्यूमन लैंग्वेज की स्टडी करते हैं। जनरल Linguistics भी क्या होगी जिसमें हम ओवरऑल Linguistics की स्टडी कर रहे हैं बेसिकली, ठीक है, जिसमें हम देख रहे हैं कि लैंग्वेज जो है वो किस तरह से फॉर्म होती है, उसका यूसेज किस तरह से है, लैंग्वेज को यूज़ किस तरह से करना है, पास्ट में लैंग्वेज क्या थी, प्रेजेंट में लैंग्वेज क्या है, किस तरह से चेंज होती है ओवर टाइम। तो ये सारी चीज़ें जो है वो हम जनरल Linguistics में स्टडी करते हैं बेसिकली। यहाँ पे मैंने अगेन मैं आपको रिपीट भी कर देती हूँ इसकी जो ऑफिशियल डेफिनेशन है, आप गौर से सुन लेना। A study of of the phenomena, historical changes and functions of language without restrictions to a particular language और to a particular aspect of language, that is called the general Linguistics, जो ऑलरेडी मैं आपको उर्दू में भी एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। उसके बाद आते हैं डिस्क्रिप्टिव Linguistics की तरफ। अगेन रिपीट कर देती हूँ, डिस्क्रिप्टिव Linguistics जो है वो मैंने आपको बताया है जिसमें हम डिस्क्रिप्शन मिल जाती है हमें फिनोलॉजी की, मॉर्फोलॉजी की, सेमेंटिक्स की, सेंटेक्स की, सारी चीज़ों की जिस जो हम Linguistics में पढ़ रहे होते हैं, लैंग्वेज जो पढ़ रहे होते हैं बेसिकली, उसकी हमें डिस्क्रिप्शन मिल जाती है इसमें डिस्क्रिप्टिव Linguistics में। इसमें हमें एनालिसिस मिल जाता है बेसिकली, इन शॉर्ट एनालिसिस मिल जाता है लैंग्वेज का।
Comparative linguistics. Comparative linguistics is the study of similarities and differences between languages. अब कंपैरेटिव मीन्स नेम से ही ज़ाहिर हो रहा है कंपेयर करना एक लैंग्वेज को दूसरी लैंग्वेज के साथ। तो कंपैरेटिव Linguistics भी यही है कि इसमें हम लोग दो लैंग्वेजेस को डिफरेंस करते हैं, उसका डिफरेंस बताते हैं कि एक लैंग्वेज जो है वो डिफरेंट है, दूसरी लैंग्वेज जो है वो डिफरेंट है, उसकी सिमिलैरिटीज़ को बता रहे होते हैं, उसके डिफरेंसेस को बता रहे होते हैं, उसको हम कंपैरेटिव Linguistics कहते हैं। इस तरह से कहा जा सकता है कि इंग्लिश लैंग्वेज जो है वो डिफरेंट है उर्दू लैंग्वेज से, या उर्दू लैंग्वेज जो है वो डिफरेंट है पंजाबी लैंग्वेज से। तो आप इसकी एग्जांपल इस तरह से भी कंपैरेटिव Linguistics की लिख सकते हैं। अब जिस तरह से यहाँ पे एग्जांपल दी है common ancestor in English and German. अब इंग्लिश और जर्मन में इन वर्ड्स को डिफरेंटली प्रोनाउंस किया जाता है या डिफरेंटली बोला जाता है, ठीक है। जैसे मदर है, जर्मन में इसको मटर कहेंगे, फादर है वटर है, फ्रेंड है फ्रूट। अब इसकी स्पेलिंग भी डिफरेंट है, इनकी प्रोनाउंसिएशन भी डिफरेंट है और इनका जो है ना लिखने का तरीका भी डिफरेंट है, रिटन फॉर्म भी इसकी डिफरेंट है। तो ये आप इसमें इसका भी डिफरेंस डाल सकते हैं कि इंग्लिश के वर्ड्स जो हैं वो जर्मन से बहुत ज़्यादा डिफरेंट है, प्रोनाउंसिएशन के थ्रू भी, आ, बोलने के थ्रू भी, लिखने के थ्रू भी, सारी चीज़ों से इनका डिफरेंस देखा जा सकता है इंग्लिश और जर्मन लैंग्वेजेस में। अब है हिस्टोरिकल Linguistics। अब बेसिकली मुझे लग रहा है कि यहाँ पे उन्होंने ना डिटेल में बताया हुआ है, जिस तरह से ऑलरेडी हम पहले डिस्कस कर चुके हैं, शॉर्ट सी उन्होंने डेफिनेशन दी थी, अब यहाँ पे उन्होंने डिटेल में बताया हुआ है। हिस्टोरिकल Linguistics जैसे मैंने आपको बताया, इसमें हम लोग हिस्ट्री देखते हैं कि ऑलरेडी जो है ना मिडिल इंग्लिश में या ओल्ड इंग्लिश में हमें किस तरह से Linguistics देखने को मिलती थी, ठीक है, हम किस तरह से लैंग्वेज को यूज़ करते थे, किस तरह से हम प्रोनाउंसिएशन करते थे वर्ड्स की, किस तरह से वो ओवर टाइम चेंज होती हुई दिखाई दे रही है हमें। तो बेसिकली इस Linguistics की हिस्ट्री को स्टडी किया जाता है इसमें इन शॉर्ट, ठीक है। अब यहाँ पे मॉडर्न हिस्टोरिकल लिंग्विस्ट जो हैं वो कहाँ पे जाके हमें मिलते हैं और वो उनकी जो है ना वो लैंग्वेज किस तरह की थी और मिडल इंग्लिश किस तरह की थी। ऑब्वियसली बात है कि वो डिफरेंट थी, ठीक है। ओल्ड इंग्लिश जो थी वो डिफरेंट थी, उसमें लैटिन और ग्रीक के वर्ड्स हमें मिल जाते थे। मिडल इंग्लिश में हमें थोड़ी सी चेंजमेंट मिल जाती थी, हमें प्रॉपर फॉर्मेट मिल जाता था। मॉडर्न में जाके जो हमारी अब की चल रही है, हमारी रीसेंट इंग्लिश चल रही है, लैंग्वेज चल रही है, वो हमारी मॉडर्न में आ जाएगी। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो हमारी हिस्टोरिकल Linguistics में आ जाती हैं। उसके बाद लेसन नंबर इलेवन है interdisciplinary branch branches of language. अब ये Linguistics, अब ये भी जो है ना वो लेसन उसी का ही पार्ट है जो हम लोग ब्रांचेस डिस्कस कर रहे हैं प्रीवियस लेक्चर में भी। ये फर्दर उसकी ब्रांचेस हैं। अब इसमें आ जाती हैं ब्रांचेस Social linguistics, psycho linguistics. अब सोशल linguistics क्या है, यहाँ पे अलग से उन्होंने डेफिनेशन दी हुई है। सोशल linguistics में हम स्टडी करते हैं जो हमें रिलेशन बताता है लैंग्वेज एंड सोसाइटी का। लैंग्वेज क्या है और सोसाइटी में लैंग्वेज किस तरह से बोली जाती है। हर सोसाइटी की अपनी लैंग्वेज है, हर कल्चर की अपनी लैंग्वेज है। साइको linguistics क्या होता है, जिसमें हम स्टडी करते हैं लैंग्वेज को और साइकोलॉजी को, किस तरह से ब्रेन में हमारा लैंग्वेज जो है ना वो देखता है कि लैंग्वेज को किस तरह से प्रोनाउंस करना है, लैंग्वेज को किस तरह से जो है ना वो ऑर्गेनाइज़ करना है। जो माइंड का काम होता है ना लैंग्वेज का, वो हम इसमें स्टडी करते हैं। तो सबसे पहले सोशल linguistics है यहाँ पे, जो डिटेल में उन्होंने बताया हुआ है। सोशल linguistics क्या है, रिलेशनशिप है लैंग्वेज एंड सोसाइटी का, ठीक है। इसमें हम देखते हैं सारा रिलेशन, लैंग्वेज क्या किस तरह से बोली जाती है सोसाइटी में, ठीक है। डिफरेंट सोसाइटी के अपने डायलेक्ट्स हैं, डायलेक्ट्स चेंज हैं हर सोसाइटी का, एक्सेंट चेंज है अपना, हर सोसाइटी का एक्सेंट चेंज है, ठीक है। हम लोग जो हैं वो पाकिस्तान में रहते हैं, हमारा एक्सेंट डिफरेंट है। इंग्लिश बोलेंगे तो हमारा एक्सेंट डिफरेंट होगा पाकिस्तान में। अगर हम अमेरिका में जाते हैं तो हमारा हम देखते हैं कि वहाँ के लोगों का इंग्लिश ही बोल रहे हैं, लेकिन उनका बोलने का, इंग्लिश बोलने का एक्सेंट डिफरेंट है। तो यही सारी चीज़ें जो हैं वो सोशल linguistics में पढ़ी जाती हैं कि किस तरह से हम डिफरेंट सोसाइटी में जाते हैं, डिफरेंट कल्चर में जाते हैं या डिफरेंट कंट्री में जाते हैं, तो हमें इन सारी चीज़ों का चेंजमेंट मिलता है, हमें डिफरेंस देखने को मिलता है कि किस तरह से जो है ना सोसाइटी में लैंग्वेज चेंज होती जाती है। उसके बाद आता है साइको linguistics. साइको linguistics क्या है, जिसमें हम लोग देखते हैं कि हमारी study of the mental aspect of language and speech. हम मेंटली देखते हैं, अपनी ब्रेन में देखते हैं कि लैंग्वेज को किस तरह से जो है ना वो ब्रेन हमारा अंडरस्टैंड करता है, बोलता है या फिर उसको ऑर्गेनाइज करता है लैंग्वेज को। ये सारी चीज़ें जो ब्रेन से रिलेटेड है वो साइको linguistics में पढ़ी जाती हैं। It is primarily concerned with the ways in which language is presented and processed in the brain. किस तरह से प्रोसेस होती है और किस तरह से रिप्रेजेंट की जाती है ब्रेन में। अब जैसे psycholinguistic psycholinguist study how word meaning, sentence meaning and discourse meaning are computed and represented in the mind. किस तरह से जो है ना वो वर्ड का मीनिंग, सेंटेंस का मीनिंग और डिस्कोर्स का मीनिंग। डिस्कोर्स मीन्स कि आपने जो कम्युनिकेशन है आपकी, जो आपने सेंटेंस बोल दिया है स्पोकन और रिटन फॉर्म में, उसका meaning are computed and represented in mind. अब उसको किस तरह से माइंड में रिप्रेजेंट किया जाता है या किस तरह से कंप्यूट किया जाता है माइंड में, that is the psycholinguistics.
Applied linguistics. Applied linguistics is concerned with practical issues involving language in the life of the community. अब इसमें आपके इश्यूज़ आ जाते हैं, आपकी प्रॉब्लम्स आ जाती हैं जो आपको डेली लाइफ में प्रॉब्लम फेस करनी पड़ी होती हैं लैंग्वेज से रिलेटेड, उसको हम सोल्यूशन प्रोवाइड करता है अप्लाइड Linguistics. ठीक है। अप्लाइड Linguistics में जो है वो ब्रांचेस आ जाती हैं। इसमें आप बाइलिंगुअलिज्म और मल्टीलिंगुअलिज्म को भी डिस्कस कर सकते हैं इसकी ब्रांचेस में। जिस तरह से अप्लाइड Linguistics होता है कि हम प्रॉब्लम का सोल्यूशन प्रोवाइड कर रहे होते हैं, तो बाइलिंगुअल क्या होता है कि जिस तरह से एक पर्सन है जिसको टू लैंग्वेजेस आती हैं, तो एक पर्सन है जो बाइलिंगुअल नहीं है तो उसे फेस करनी पड़ रही होती है प्रॉब्लम कि एक पर्सन को तो दो या दो से ज़्यादा लैंग्वेजेस आती हैं या दो भी लैंग्वेज आती हैं, तो वो ईज़िली उसके साथ जो है ना वो कम्युनिकेट कर रहा होता है। जिस तरह से अगर एक पर्सन है, अगर मैं आपको एग्जांपल से क्लियर करूँ तो आपको अच्छी समझ में आ जाएगी I hope, कि अगर आपको जो है वो इंग्लिश बोलना आती है और सेकंड पर्सन है जिसको जो है वो इंग्लिश बोलनी नहीं आती, ठीक है, और इंग्लिश के साथ साथ आपको उर्दू भी बोलनी आती है और पंजाबी भी बोलना आती है, लेकिन सेकंड जो पर्सन है उसको इंग्लिश बोलनी नहीं आती, आप अपनी कम्युनिकेशन जो है वो इंग्लिश में कर रहे हैं, तो उसके लिए प्रॉब्लम हो जाएगी कि वो इंग्लिश को किस तरह से अंडरस्टैंड करें या बोले, तो उसको आपकी बात भी समझ में नहीं आएगी और आपका वो आंसर भी नहीं कर सकेगा आपकी कम्युनिकेशन का या आपकी बात का। तो ये आप इसमें डिस्कस कर सकते हैं कि किस तरह से जो है ना वो हमें प्रॉब्लम का सोल्यूशन प्रोवाइड करती है अप्लाइड Linguistics, कि वो हमें बताती है कि हमें बाइलिंगुअल होना चाहिए या बाइलिंगुअलिज्म हम नहीं है, इसी वजह से हमें जो है ना वो लैंग्वेज समझ में नहीं आ रही है, हमें इंग्लिश समझ में नहीं आ रही है। अब है कंप्यूटे कंप्यूटेशनल Linguistics. कंप्यूटेशनल Linguistics कहा जाता है जिसमें हम कंप्यूटर से रिलेटेड एनालिसिस मिलता है हमें, हम कंप्यूटर साइंस की टेक्निक्स को यूज़ करते हैं, जिस तरह से हम कंप्यूटर में लैंग्वेज को पढ़ते हैं, ठीक है, हम बाइनरी फॉर्म में देखी जाती है लैंग्वेज, हम इंग्लिश में लिख रहे होते हैं कोई सेंटेंस, लेकिन कंप्यूटर जो है वो अपने ब्रेन के अकॉर्डिंग जो उसमें चीज़ फिट की हुई होती है वो उसके अकॉर्डिंग उस लैंग्वेज को जो है ना वो अंडरस्टैंड कर रहा होता है। हम ये हमने शुरू से यही पढ़ा है कि वो कंप्यूटर जो है वो बाइनरी फॉर्म में ज़ीरो वन की फॉर्म में नंबर्स फॉर्म में जो है ना वो अंडरस्टैंड कर रहा होता है लैंग्वेज को। तो कंप्यूटेशनल Linguistics भी यही है जो हम कंप्यूटर में पढ़ रहे होते हैं लैंग्वेज, कि वो हमें बाइनरी फॉर्म में दिखा, मतलब कि कंप्यूटर जो है ना वो अंडरस्टैंड कर रहा होता है अपनी लैंग्वेज को। अर्थमेटिक कैलकुलेशंस जिसमें हमें मिल जाती हैं कि हम कैलकुलेशंस के थ्रू जो है ना वो अपनी लैंग्वेज को अंडरस्टैंड कर रहा होता है कंप्यूटर। उसके बाद आते हैं जियोग्राफिकल Linguistics, जिसमें हम जो है वो डायलेक्ट की ज्योग्राफी पढ़ते हैं। इसमें हमें ज्योग्राफी दिखाई जा रही है, डिफरेंट लैंग्वेजेस दिखाई जा रही हैं, जिसमें हमें ज्योग्राफी ऑफ Linguistics या लैंग्वेज दिखाई जा रही है। तो इसमें हमें जो है ना लोकल और regional variations of a language और dialect studies as a field of knowledge. अब इसमें जो है ना वो हमें डायलेक्ट का डिफरेंस मिलता है। हम इस कंट्री में बैठे हैं या इस एरिया में बैठे हैं, हम थोड़ा सा आगे वाले एरिया में जाते हैं, लाइक हम लाहौर में हैं और हम जो है वो फोर फाइव आवर्स का ट्रैवल करके इस्लामाबाद या पिंडी चले जाते हैं, तो हमें उसके उधर जो है ना वो डायलेक्ट की चेंजमेंट मिलती है। ठीक है, हमारा डायलेक्ट चेंज है, उनका डायलेक्ट चेंज है। बेशक हम लोग उर्दू बोल रहे हैं, सेम लैंग्वेज बोल रहे हैं, लेकिन उसमें हमारे एक्सेंट्स डिफरेंट है, हमारे डायलेक्ट डिफरेंस है। तो ये हमारा जो है ना वो ज्योग्राफिकल Linguistics में आ जाएगा, जिसमें हम थोड़ा सा आगे भी अपने एरिया में चले जाएँ तो हमें डायलेक्ट का चेंज मिल जाता है, डायलेक्ट की ज्योग्राफी मिल जाती है या डायलेक्ट एक्सेंट की ज्योग्राफी मिल जाती है। अब आते हैं लेसन नंबर ट्वेल्व की तरफ, Linguistics versus traditional grammar. Introduction. Words can only be combined in limited number of patterns. We recognize the, that the phrase the lucky boys is well-formed phrase in English, but the following two phrases are not at well formed. अब क्या होता है कि हम इंग्लिश में डिफरेंट तरह से बोलते हैं एक sentence, boys the lucky, lucky boys the. अब हमने जो है वो कोई ऑर्गेनाइज वे का ख्याल नहीं रखा, कोई फॉर्मेट का ख्याल नहीं रखा, कोई रूल्स का ध्यान नहीं रखा इंग्लिश के कि कहाँ पे कहाँ कौन से वर्ड को यूज़ करना है। हम बस ऐसे ही हमें जहाँ समझ में आया हमने दी को लिख दिया, जहाँ पे समझ आया हमने बॉयज़ को लिख दिया, जहाँ पे समझ आया हमने एडजेक्टिव ऐड कर दिया, नाउन ऐड कर दिया, वर्ब ऐड कर दिया। तो हम जो है इसमें नहीं समझ आ रही कि हमें मतलब मीनिंग क्या है या कहाँ पे कौन सा वर्ड जो है ना वो ऑर्गेनाइज़ करके या अरेंज करके नहीं लिखा हुआ। तो Linguistics में हम इसी चीज़ की स्टडी करते हैं कि किस तरह से वर्ड्स को अरेंज किया जाता है, किस तरह से वर्ड को ऑर्गेनाइज़ किया जाता है, कहाँ पे वर्ब आना है, कहाँ पे एडजेक्टिव आना है, कहाँ पे नाउन आना है, इन सारी चीज़ों की अरेंजमेंट की जाती है। Basically in short parts of speech की अरेंजमेंट की जाती है Linguistics में। तो इसमें भी हम यही पढ़ेंगे कि सबसे पहले जो है ना फॉर्मेट देखा जाता है, article, adjective, noun and not. अब यहाँ पे अगर हम लोगों ने आ, मतलब कि सेंटेंस क्लियर नहीं लिखना या हमने अरेंजमेंट को फॉलो नहीं करना तो हम नाउन, आर्टिकल, एडजेक्टिव कहीं भी किसी भी चीज़ को ऐड कर देंगे। आर्टिकल्स जो है वो समटाइम्स सेंटेंस के दरमियान में भी आ रहे होते हैं, लेकिन ज़्यादातर जो आर्टिकल्स हैं वो स्टार्ट ऑफ द सेंटेंस ही आते हैं। ठीक है, आप नाउन्स को ऐड सबसे पहले नहीं लिख सकते और एडजेक्टिव को सेकंड नंबर पे नहीं लिख सकते हैं। ठीक है, एक रूल्स बने हुए हैं इंग्लिश में, एक ग्रामर के रूल्स बने हुए हैं कि कौन सी चीज़ कहाँ पे एडजस्ट की गई है, कहाँ पे उसका अरेंज किया गया है। तो ट्रेडिशनल ग्रामर क्या होती है, जिसमें हम लोग देखते हैं The concept about structure of language that is commonly taught in schools, जो हमें स्कूल्स में सिखाई जा रही थी, जो हमें हम स्कूल्स में पढ़ के आए होते हैं, that is the traditional grammar. जो स्कूल ग्रामर भी जिसको हम कह सकते हैं, जो मॉडर्न ग्रामर से आने से भी पहले की ग्रामर जो है उसको हम ट्रेडिशनल ग्रामर कहते हैं। लाइक इसमें लैटिन और ग्रीक जब टाइम पीरियड चल रहा था उसकी ग्रामर को ट्रेडिशनल ग्रामर कहा जा रहा है। जो मॉडर्न टाइम नहीं आया था पहले, जो ओल्ड इंग्लिश में ग्रामर यूज़ की जाती थी या मिडल इंग्लिश में जो ग्रामर यूज़ की जाती थी उसको ट्रेडिशनल ग्रामर कहा गया है। अब उसकी जो ग्रामर का फॉर्मेट है, उसकी जो अरेंजमेंट है वो डिफरेंट है, ठीक है। और जो मॉडर्न टाइम की ग्रामर है और अरेंजमेंट है वो ऑब्वियस सी बात है कि वो डिफरेंट है। जिस तरह से टाइम शिफ्ट होता है, चेंज होता है, उस तरह से लैंग्वेज भी हमें डिफरेंट नज़र आती है, उसमें हमें चेंजमेंट नज़र आती हैं। Parts of speech, parts of speech क्या होते हैं? हमारी जो स्पीच होती है, हम जो वर्ड्स बोल रहे होते हैं, जो कम्युनिकेशन कर रहे होते हैं दूसरे पर्सन के साथ, that is the parts of speech, जिसमें हम सेंटेंसेस बोल रहे होते हैं, जिसमें हम डिफरेंट फ्रेजेस बोल रहे होते हैं और उसमें जो है उन फ्रेजेस में, उन सेंटेंसेस में हम वर्ड्स यूज़ कर रहे होते हैं, ठीक है। वो वर्ड्स जो हैं वो नाउन्स हो सकते हैं, वो एडजेक्टिव हो सकते हैं, वो जो है ना वो प्रोनाउन हो सकते हैं, वो वर्ब हो सकते हैं, वो कोई भी जो है ना वो वर्ड हो सकता है। उसको हम कहते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच, जिसको हम एक सेंटेंस में डिफरेंट टाइप के हमें ना मिल जाते हैं पार्ट्स ऑफ स्पीच, ठीक है। अब इनकी जो अरेंजमेंट है वो डिफरेंट होती है। अब एग्रीमेंट है, एग्रीमेंट क्या होता है? जिसमें एक वर्ड का दूसरे वर्ड के साथ एग्रीमेंट होता है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि एक अगर एडजेक्टिव है तो दूसरा जो है वो नाउन है तो उसका कोई एग्रीमेंट नहीं है एक दूसरे के साथ, ठीक है। अगर जिस तरह से मैं आपको एग्जांपल दूं कि सब्जेक्ट वर्ब एग्रीमेंट, जिस तरह से पहले नंबर पे सेंटेंस के सब्जेक्ट आता है, दूसरे नंबर पे वर्ब आता है, तो इन दोनों का आपस में एग्रीमेंट होता है। अगर सब्जेक्ट प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल होगा। जो है वो एग्रीमेंट होना चाहिए कि सब्जेक्ट अगर प्लूरल है तो वर्ब भी प्लूरल ही होना चाहिए। तो इन चीज़ों का जो है ना वो लैंग्वेज में या एग्रीमेंट देखा जाता है। उसके बाद आता है linguistics, the scientific study of language. जिस तरह से हम ओवरऑल नाइन लेसन से पढ़ रहे हैं कि linguistics जो है वो साइंटिफिक स्टडी ऑफ लैंग्वेज है, उसमें डेफिनेशन अगेन हम रिपीट यहाँ पे की हुई है कि डेफिनेशन ऑफ linguistics, linguistics क्या है, ठीक है। इसकी साइंटिफिक अप्रोचेज़ हैं, ऑब्जेक्टिविटी है, एम्पिरिसिज्म है, रैशनलिज्म है, ठीक है, कंसिस्टेंसी है, इकोनॉमी है। तो ये सारी चीज़ें जो है ना वो यहाँ पे इस टेबल में आपको मिल जाएंगी, जो आपने एज it is याद कर लेनी है, इनको समझाने वाला इसमें कुछ भी नहीं है।
अब है linguistics and descriptivism. Descriptivism linguistics को आपको सबको पता है कि लैंग्वेज है साइंटिफिक स्टडीज़ में की जाती है, ठीक है। डिस्क्रिप्टिविज्म क्या है? Refers to the analysis of how language is used by its speakers और राइटर्स। लैंग्वेज करेक्ट है या नहीं है, लैंग्वेज की एनालिसिस की जाती है। जिस तरह से हम डिस्क्रिप्शन पढ़ते हैं लैंग्वेज की, जिसमें हम एनालिसिस, मैंने आपको बताया था कि डिस्क्रिप्टिव Linguistics क्या है, जिसमें हम एनालिसिस पढ़ रहे होते हैं, जिसमें हम डिस्क्रिप्शन पढ़ रहे होते हैं डिफरेंट लैंग्वेजेस की। डिस्क्रिप्टिविज्म भी यही है, इस पर हम एनालिसिस पढ़ रहे होते हैं किस चीज़ का, कि लैंग्वेज किस तरह से यूज़ करता है स्पीकर या लिख रहा होता है जो, वो किस तरह से लिख रहा है लैंग्वेज को, या जो बोलने वाला है वो लैंग्वेज को किस तरह से बोल रहा है या यूज़ कर रहा है लैंग्वेज को, इसको हम डिस्क्रिप्टिविज्म कहते हैं। अब डिफरेंट आप इसमें लिख सकते हैं कि डिफरेंट पर्सन है, डिफरेंट लैंग्वेज को यूज़ कर रहा है, ठीक है, उसका अपना एक तरीका है लैंग्वेज को यूज़ करने का, लैंग्वेज को बोलने का, प्रोनाउंसिएशन करने का वर्ड्स की, तो इन चीज़ों को भी आप इसमें डिस्क्रिप्टिविज्म में ऐड कर सकते हैं। Linguistics is of non speculative nature. अब Linguistics जो है वो नॉन स्पेकुलेटिव नेचर है, क्योंकि नॉन स्पेकुलेटिव लैंग्वेज कहा जाता है जिसमें हम एविडेंस नहीं दे रहे होते हैं, ठीक है, जिसमें हम डेली बेस्ड जैसे हम कन्वर्सेशन कर रहे होते हैं कि हमें नहीं पता होता कि इसका मतलब यही है, इसमें हम एविडेंस नहीं देते, इसमें हम प्रूव नहीं दे रहे होते हैं, उसको हम स्पेकुलेटिव नेचर कहते हैं बेसिकली। तो Linguistics जो है ना वो नॉन स्पेकुलेटिव है, क्योंकि Linguistics में हम एविडेंस देते हैं, जिसमें हम टेस्टेड प्रूफ देते हैं, साइंटिफिक स्टडी की जाती है हर चीज़ की, फिनोलॉजी किस तरह से यूज़ करनी है उसकी डेफिनेशन क्या है, मॉर्फोलॉजी की डेफिनेशन क्या है, सिंटैक्स की डेफिनेशन क्या है, तो इन सारी चीज़ों की जो है ना वो हम एविडेंस के थ्रू उसको स्टडी कर रहे होते हैं, उसको टेस्टेड के थ्रू कि इस पर्सन ने जो है ना ये डेफिनेशन दी है, उसने लैंग्वेज को इस तरह से यूज़ करना हमें बताया है और रिटन फॉर्म में इस तरह से लैंग्वेज को बताया है, स्पोकन फॉर्म में इस तरह से लैंग्वेज को बताया है, तो हम Linguistics में जो है ना वो साइंटिफिकली स्टडी कर रहे होते हैं। लेकिन ये नॉन स्पेकुलेटिव है, क्योंकि स्पेकुलेटिव का मतलब मैंने आपको बताया है कि होता है कि हम उसमें एविडेंस बेस्ड स्टडी नहीं करते हैं, उसको हम एक तुक्के की तरह जो है ना वो स्टडी करते हैं कि हम प्रूव नहीं देते किसी चीज़ का, या एक्सपेरिमेंट नहीं करते या ऑब्जर्वेशन नहीं करते उस चीज़ की। अब है Linguistics and spoken language. Linguistics क्या है, जो हम बहुत बार पढ़ चुके हैं, अब मैं नहीं आपको बताऊंगी, अब आपने जो है ना उसको अंडरस्टैंड आपको हो गया होगा I hope. Linguistics क्या है, spoken language and spoken language. अब Linguistics क्या है और स्पोकन लैंग्वेज क्या है। स्पोकन लैंग्वेज क्या, जो चीज़ हम बोल रहे होते हैं, ठीक है, उसको हम स्पोकन लैंग्वेज कहते हैं।
Many languages have no written form and so are also spoken. अब कुछ जो लैंग्वेजेस होती हैं उनका रिटन फॉर्मेट नहीं होता, वो लिखी नहीं जाती हैं बल्कि वो सिर्फ बोली जाती हैं। अब the term spoken language is sometimes use to mean only vocal languages. अब इसको जो है वो ऑब्वियस सी बात है, जो हम लैंग्वेज बोल रहे होते हैं, जैसे मैं आपके साथ एक लैंग्वेज यूज़ कर रही हूँ उर्दू, तो मैं जो हूँ वो स्पोकन लैंग्वेज यूज़ कर रही हूँ, ठीक है। अब मैं इसको सिर्फ लिख के तो आपको नहीं बता सकती हूँ, मैं इसको सिर्फ स्पोकन फॉर्म के लिए ही यूज़ कर रही हूँ। अगर मैंने आपको लिख के बताना होगा तो मैं इंग्लिश में लिखूँगी या प्रॉपर एक उर्दू में लिखूँगी, ठीक है। हम मैसेज जिस तरह से लिख रहे होते हैं, मैं बेसिकली वो वाली उर्दू यूज़ कर रही हूँ। मैं ऑफिशियल उर्दू जो हम बुक्स वगैरह में रीड कर रहे होते हैं, कहानियों में रीड कर रहे होते हैं उर्दू की, वो वाली उर्दू तो नहीं यूज़ कर रही मुश्किल वाली, ठीक है, वो हमें थोड़ी सी टफ़ लग रही होती है, ठीक है। तो मैं थोड़ी थोड़ी आसान वाली सॉरी उर्दू यूज़ कर रही हूँ। तो ये जो है वो हमारी वोकल लैंग्वेज आती है, ठीक है, जिसमें हमारे जो है ना साइंस लैंग्वेज भी आ जाती हैं। जिस तरह से हम आ, किसी चीज़ का साइन दे रहे होते हैं वो भी स्पोकन लैंग्वेज हो सकती है, ठीक है। ट्रांसक्रिप्शन ऑफ साइंस भी इसमें आ जाते हैं। तो बेसिकली इन शॉर्ट ये कि हम जो भी बोलते हैं वो हमारी स्पोकन लैंग्वेज होती है। हम किसी पर्सन के साथ जो है वो कम्युनिकेट कर रहे हैं स्पोकन फॉर्म में, वो हमारी स्पोकन लैंग्वेज है, ठीक है। अगर हम रिटन फॉर्म में किसी के साथ कम्युनिकेट कर रहे हैं लेटर्स के, जिस तरह से हम लेटर लिख रहे होते हैं एक दूसरे को, तो वो हमारी रिटन लैंग्वेज है, ठीक है। इनका यहाँ पे डिफरेंस है बेसिकली। Linguistics की डेफिनेशन इसमें लिख देना, स्पोकन लैंग्वेज के बारे में बता देना कि ये वोकल लैंग्वेजेस होती हैं, ठीक है। Many languages have no written form and so are all only spoken, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो आपको ईजी इसमें से लाइंस लग रही होंगी वो आप इसमें इंक्लूड कर सकते हैं। बेसिकली मैंने इन शॉर्ट आपको जो है वो थोड़ा सा कॉन्सेप्ट दे दिया है कि स्पोकन लैंग्वेज क्या होती है, जो ऑलरेडी आपको सबको पता भी होगी। तो आज का जो हमारा लेसन है, जो आज की वीडियो है, उसमें हमने lesson number nine to lesson number twelve तक सारे लेसन्स को डिस्कस किया है। आई होप कि ईज़िली मैं आपको समझाया होगा और आपको समझ भी आ गई होगी। इवन अगर आपको समझ में नहीं आती है तो आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं, और अगर आपको आ भी गई है तो भी आप कमेंट सेक्शन में कमेंट कर सकते हैं। मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इंशाअल्लाह। अल्लाह हाफिज़।